स्वागत है दोस्तों आप सभी का Super Motors UK में। तो आज की इस वीडियो में हम फिर से आए हैं True Value Haldwani, जो कि कुमाऊं की सबसे बड़ी सेकेंड हैंड कार डेस्टिनेशन है। यहाँ आपको सभी प्रकार की गाड़ियाँ मिल जाती है और काफ़ी अच्छी अच्छी डील भी मिल जाती है। सारी गाड़ियाँ आपको यहाँ जेन्युइन मिलती है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, चार हमारे पास SWIFT रहने वाली है और दो IGNIS रहने वाली है, जिसमें से तीन DIZIRE हैं और एक SWIFT है। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है, वीडियो को पूरा आखिर तक का देखें। और यहाँ की जो भी गाड़ियाँ हैं उनको हम अगली अगली वीडियो में कवर करने वाले हैं, तो चैनल को भी जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको सारी वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें ताकि हमें ऐसी वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। तो बात करते हैं अपनी पहली गाड़ी की। पहली गाड़ी रहने वाली हमारे पास SWIFT DIZIRE। अगर गाड़ी के मॉडल की बात करें तो ये गाड़ी हमें 2012 मॉडल देखने को मिल जाती है। वहीं वेरिएंट की बात करें तो वीडीआई आपको ये वेरिएंट देखने को मिलता है जो कि डीजल इंजन के साथ आता है। और अगर बात गाड़ी के टायर की करें तो काफ़ी अच्छी ग्रिप के साथ आपको टायर देखने को मिल जाते हैं। चारों टायर आपको गाड़ी के इसी कंडीशन में मिलने वाले हैं। और अगर बात गाड़ी की रनिंग की करें तो ये गाड़ी सत्तर हज़ार किलोमीटर चली है और ये गाड़ी आपको फर्स्ट ओनर देखने को मिल जाती है। कंडीशन आप देख ही सकते हैं, बारह मॉडल के हिसाब से गाड़ी की कंडीशन काफ़ी अच्छी है। UK zero four Haldwani का आपको गाड़ी में नंबर मिल जाता है। और अगर बात गाड़ी के इंटीरियर की करें तो देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा आपको गाड़ी का इंटीरियर मिल जाता है। काफ़ी अच्छी कंडीशन में गाड़ी का इंटीरियर। और अगर बात प्राइस की करें तो इस गाड़ी का आस्किंग प्राइस तीन लाख पच्चीस हज़ार रुपये रखा गया है, जो कि ऑन टेबल नेगोशिएबल है। तो बात करते हैं अपनी अगली गाड़ी की। अगली गाड़ी भी हमारे पास रहने वाली है DIZIRE। और अगर इस गाड़ी के मॉडल की बात करें तो ये गाड़ी हमें 2014 मॉडल देखने को मिल जाती है। वी एक्स आई आपको ये वेरिएंट देखने को मिलता है जो कि पेट्रोल इंजन के साथ आता है। और अगर बात गाड़ी की रनिंग की करें तो ये गाड़ी अट्ठासी हज़ार किलोमीटर चली है, एटी एट थाउजेंड। और अगर ऑनरशिप की बात करें तो ये गाड़ी आपको फर्स्ट ओनर देखने को मिल जाती है। नंबर की बात करें तो UK zero four Haldwani का आपको गाड़ी में नंबर देखने को मिल जाता है। कंडीशन आपको गाड़ी की काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है, कोई आपको स्क्रैच देखने को नहीं मिलते हैं। और अगर बात टायर की करें तो टायर इसमें भी आपको काफ़ी अच्छी ग्रिप के साथ देखने को मिल जाते हैं, साठ से सत्तर परसेंट आपको टायर मिल जाते हैं। इंटीरियर भी आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी कंडीशन में गाड़ी का इंटीरियर रहने वाला है। और अगर बात प्राइस की करें तो काफ़ी रिजनेबल गाड़ी का प्राइस रहने वाला है, मात्र तीन लाख पचास हज़ार रुपये की आस्किंग रखी गई है, जो कि ऑन टेबल नेगोशिएबल है। बढ़ते हैं अपनी अगली गाड़ी की तरफ। जिन भी भाई लोग को तलाश है एक स्पोर्टी लुक वाली कार की, तो उनके लिए ये डील बेस्ट रहने वाली है। काफ़ी अच्छी गाड़ी की कंडीशन है। अगर मॉडल की बात करें तो 2019 की मैन्युफैक्चरिंग और 20 का आपको रजिस्ट्रेशन देखने को मिल जाता है। वी एक्स आई ये वेरिएंट रहने वाला है जो कि पेट्रोल इंजन के साथ आता है। यू के जीरो फाइव आपको नंबर मिल जाता है। अगर रनिंग की बात करें तो ये गाड़ी 41,000 चली है। गाड़ी आपको फर्स्ट ओनर देखने को मिल जाती है। बाकी इंटीरियर भी आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा गाड़ी का इंटीरियर रहने वाला है। बात अगर गाड़ी के प्राइस की करें तो इस गाड़ी का आस्किंग प्राइस पाँच लाख साठ हज़ार रुपये रखा गया है, जो कि ऑन टेबल नेगोशिएबल है। बाकी आप हमारे चैनल के रेफरेंस जाते हैं तो आपको सभी गाड़ियों में थोड़ा डिस्काउंट और मिल जाएगा।
अगली गाड़ी हमारे पास रहने वाली है IGNIS, और इस पर्टिकुलर वेरिएंट की बात करें तो आपको IGNIS का डेल्टा वेरिएंट देखने को मिल जाता है। अगर मॉडल की बात करें तो 2019 गाड़ी का मैन्युफैक्चरिंग रहने वाली है और 20 का आपको गाड़ी में रजिस्ट्रेशन देखने को मिल जाता है। कंडीशन आप गाड़ी की देख सकते हैं, बिल्कुल ओके आपको गाड़ी की कंडीशन मिल जाती है। फर्स्ट ओनर गाड़ी रहने वाली है। और रनिंग की बात करें तो मात्र दस हज़ार किलोमीटर गाड़ी चली हुई है। और अगर बात टायर की करें तो देख सकते हैं आप ठीक ठाक सी कंडीशन में साठ से सत्तर परसेंट में आपको गाड़ी के टायर मिल जाते हैं। बाकी गाड़ी की कंडीशन आप अपनी स्क्रीन पे देख ही सकते हैं। अगर बात प्राइस की करें तो इस गाड़ी का आस्किंग प्राइस पाँच लाख अस्सी हज़ार रुपये रखा गया है, जो कि ऑन टेबल नेगोशिएबल है। बाकी इंटीरियर भी आप देख सकते हैं गाड़ी का, काफ़ी अच्छा आपको गाड़ी में इंटीरियर देखने को मिल जाता है। काफ़ी क्लीन गाड़ी का इंटीरियर रहने वाला है। सीट भी आपको गाड़ी की काफ़ी अच्छी कंडीशन में देखने को मिल जाती है। अगली गाड़ी भी हमारे पास रहने वाली है IGNIS, और अगर इस पर्टिकुलर वेरिएंट की बात करें तो आपको IGNIS का टॉप एंड अल्फा वेरिएंट देखने को मिल जाता है। कंडीशन आप गाड़ी की देख ही सकते हैं, गाड़ी में आपको वाइट कलर मिल जाता है, जिसकी कि सेकेंड हैंड मार्केट में काफ़ी ज़्यादा डिमांड रहती है। अगर मॉडल की बात करें तो 2017 गाड़ी का मॉडल रहने वाला है और ये गाड़ी भी आपको फर्स्ट ओनर देखने को मिल जाती है। तीस हज़ार किलोमीटर गाड़ी चली हुई है। कंडीशन आप गाड़ी की देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। और अगर बात गाड़ी के टायर कंडीशन की करें तो देख सकते हैं आप काफ़ी अच्छी कंडीशन में आपको टायर मिलने वाले हैं और अलॉयज़ भी आपको उतनी अच्छी कंडीशन में मिलने वाले हैं। इंटीरियर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा आपको गाड़ी का इंटीरियर देखने को मिल जाता है। बात अगर प्राइस की करें तो इस गाड़ी का आस्किंग प्राइस पाँच लाख रुपए रखा गया है, जो कि ऑन टेबल नेगोशिएबल है। तो इस डील को भी आप चेकआउट कर सकते हैं। बढ़ते हैं अपनी लास्ट डील की तरफ। अगली गाड़ी हमारे पास रहने वाली है SWIFT DIZIRE, और आपको ये DIZIRE का न्यू वाला शेप देखने को मिलता है। अगर इस वेरिएंट की बात करें तो वी एक्स आई आपको ये वेरिएंट देखने को मिल जाता है। और अगर मॉडल की बात करें तो 2019 गाड़ी का मैन्युफैक्चरिंग रहने वाली है और 2020 का आपको गाड़ी में रजिस्ट्रेशन देखने को मिल जाता है। कंडीशन आप गाड़ी की देख ही सकते हैं, यू के जीरो फाइव आपको गाड़ी में नंबर मिल जाता है। अगर बात गाड़ी के ओनरशिप की करें तो ये गाड़ी आपको फर्स्ट ओनर देखने को मिल जाती है। और अगर रनिंग की बात करें तो ये गाड़ी छत्तीस हज़ार किलोमीटर चली हुई है। टायर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी कंडीशन में आपको गाड़ी के टायर मिलने वाले हैं। और अगर बात इंटीरियर की करें तो इंटीरियर भी आपको काफ़ी अच्छी कंडीशन में देखने को मिल जाता है। अगर प्राइस की बात करें तो छः लाख रुपए गाड़ी का आस्किंग प्राइस है, जो कि ऑन टेबल नेगोशिएबल है। तो इस डील को भी आप चेकआउट कर सकते हैं। बाकी आपको यहाँ से कोई और गाड़ी का वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, हम आपके लिए उस गाड़ी का वीडियो भी ज़रूर बनाएंगे। बाकी आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।